आपको पता है के अंडॉइट पाई हमें देखने को मिला लेकिन इसमें दॉस्ता एक फीचर में आपको बताया था कि इसमें एक फीचर है हमें ग्रेए जो है स्क्रीन ब्लیک ऑन वाइट देखने को मिलेगी मैंने अपनी एक विडियो में आपको बता था तो वह फीचर हमें जो है कहीं पिनी में था है दोस्तों वो हेडन फीचर है बहुत ही जबतस किसम का फीचर है मैं आज आपको दखाऊंगा कैसे आप जो है उसको इनेबल कर सकते हैं अपने स्मार्टफून में नोवाथ रियाई में या और जिनके पास जो एंड्रॉइड पाई को यूज कर रहे हैं उनके पास दोस्तों व कोई वीडियो भी अप्लोड कर हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए दोस्तों चलते हैं मॉबाइल की स्क्रीन पार और मैं आपको दुखता हूं कैसे आप जो है अपने नोवाथ रिया या हुआवावी की कोई डिवाइस भी है जिसमें आप एंड्रॉइड पाई यूज कर रहे हैं इंड्रॉइड पाई में यह फीचर है कैसे आप उसको जो है इनेबल कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों सबसे पहले आपने जो है जाना है सेटिंग में सेटिंग में क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको एक निया फीचर मेला था डिजिटल बैलेंस आपने नीचे एक option देख रहा होगा gray screen सबसे पहले दोस्तों आपने उपर से जो है इसकी timing सेट करनी है कि जिस time तक आप चाहते हैं कि आपको जो मुबाइल है वो gray हो जाए बिलकल black and white हो जाए टाइमिंग दोस्तों आपने अपने साफ से सेट करके जो है इसको on कर देना है तो on करने क बाद दोस्तों आपको यहां पर यह option देगा और आपको जो smartphone है वो बिलकल जो है gray हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको smartphone है वो बिलकल gray पर work करेगा चाहिए आप कोई चीज भी open कर रहे हैं कुछ चीज भी open कर रहे हैं वो आपको smartphone जो है games वारा जो है सब totally जो है आपको ग्रे हो जाएगा यह नहीं कोई चीज कलरफुल रहेगी कोई ग्रे साथ टोटली जो है आपका जो स्मार्टफून है वो ग्रे हो जाएगा तो आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो को सब्सक्राइब करके बाइल आइकन को भी दिबाद दे ताकर मैं कोई वीडियो भी अप्लोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मेल जाए तो अगर आपके किसी करें कोई क्वेश्चन है आप मुझे से पूछ सकत झाल